हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कक्षा दसवीं ardhvaarshikpariksha यानी कक्षा दसवीं का जो सामाजिक विज्ञान का पेपर होने वाला है ardhvaarshikpariksha में, तो उसके लिए बहुत से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो यदि आप लोग कक्षा दसवीं के स्टूडेंट्स हैं तो इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिए, यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित हो सकता है पेपर से पहले। ओके, तो पेपर के लिए सभी इस रिलेटेड क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, पहला जो क्वेश्चन है आप लोगों को तैयार करना है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को जितने भी क्वेश्चन बताऊंगा सभी को आप लोगों को तैयार कर लेना है। ओके, क्योंकि सभी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और पेपर में अधिकांश क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिल भी जाएंगे। ओके, तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हो गया, प्रोजेक्ट टाइगर परियोजना की दो विशेषताएं लिखिए। ओके, इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, ह्यूमस किसे कहते हैं। तीसरा है, मृदा संरक्षण के दो उपाय लिखिए। वन्य जीव संरक्षण के दो उपाय बताइए। सुभेद जातियों से क्या आशय है। यूएनसीईडी से क्या समझते हैं। इसका मुख्य उद्देश्य बताइए। नवीकरण व अनवीकरण संसाधन किसे कहते हैं। जैव विविधता को कम करने वाले दो मुख्य कारणों को लिखिए। रोपण कृषि की दो विशेषताएं लिखिए। इसके बाद अगला है, कृषि से क्या तात्पर्य है। वैश्वीकरण को समझाइए। उदारीकरण से क्या तात्पर्य है। अश्वेत शक्ति आंदोलन को समझाइए। 1850 के दशक में भारतीय बुनकरों के समक्ष आई कोई दो चुनौतियां बताइए। भारत में स्थित कोई दो बृहद औद्योगिक क्षेत्रों के नाम बताइए। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को वापस क्यों लिया, समझाइए। प्रथम विश्व युद्ध का राष्ट्रीय आंदोलनों पर क्या प्रभाव पड़ा, लिखिए। इसके बाद देखते हैं अगला प्रश्न। इसके बाद उन्नीसवां नंबर है, लंदन को सत्रहवीं शताब्दी में फिनिशिंग सेंटर क्यों कहा जाता था। बीसवां नंबर है, ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों का वर्णन कीजिए। इक्कीसवां है, सामाजिक विभाजन की राजनीति का परिणाम किन आयामों पर निर्भर करता है। बाईसवां है, सामाजिक अंतर कब और कैसे सामाजिक विभाजनों का रूप ले लेता है, समझाइए। तेईसवां है, बैंक ऋण देने में असमर्थता व्यक्त करता है, उक्त कथन को स्पष्ट कीजिए। इसके बाद है, कर्जदार को ऋण लेते समय किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है, समझाइए। इसके बाद अगला है, उपभोक्ता जागरूकता के महत्व को समझाइए। असहयोग आंदोलन का कारण और परिणाम लिखिए। इसके बाद है, सविनय अवज्ञा आंदोलन को विस्तार पूर्वक समझाइए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, जागरूक उपभोक्ता स्थानीय बाजार जाने पर अपने कौन-कौन से कर्तव्यों का पालन करेगा, लिखिए।
इसके बाद फ्रेंड्स हम लोग देखेंगे रिक्त स्थानों की पूर्ति वाले जो क्वेश्चन आते हैं, तो सभी दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इनको जरूर से जरूर तैयार कर लीजिएगा। इनके आंसर आप लोग खुद से लिख लेना, मैं आप लोगों को वीडियो में नहीं बता रहा हूँ, ओके। आप लोग खुद से इनके आंसर कर लेना। पहला क्वेश्चन है, संयुक्त वन प्रबंधन सर्वप्रथम किस राज्य में लागू किया गया? ओके, इसके बाद है हथियार बंद आदिवासी संघर्ष डैश डैश में समाप्त हुआ। बीएमआई किसका मापक है? राइट टू इंफॉर्मेशन कानून भारत में कब लागू किया गया? इसके बाद अब भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं को कितनी भाषाओं को रखा गया है? इसके बाद है मैग्नेटाइट लौह अयस्क में लोहांश कितने प्रतिशत होता है? यंग यूरोप की स्थापना कब हुई थी? इसके बाद फ्रेंड्स सही जोड़ी वाले क्वेश्चन देख लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट सही जोड़ी है, आप लोग देख लीजिए, इनकी सही जोड़ी आप लोग मिलान कर लीजिएगा, ओके। इनके आंसर आप लोग खुद से करते रहना। दोस्तों इन सभी क्वेश्चन को आप लोगों को हंड्रेड परसेंट तैयार कर लेना है। बाकी इनके अलावा भी और जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है उनको भी आप लोग पढ़ लेना, जो आप लोगों को इम्पोर्टेंट लगता है। बाकी मैंने आप लोगों को इस वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो बताने की कोशिश की है, और दोस्तों इनमें से अधिकांश क्वेश्चन आपके पेपर में आ भी सकते हैं, तो इसलिए आप लोगों के लिए अच्छा होगा कि आप लोग सभी क्वेश्चन को तैयार कर लें, ओके। तो ये सही जोड़ी आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स हम लोग देखते हैं एक वाक्य में उत्तर दीजिए, इस टाइप के दो, दोस्तों जो क्वेश्चन आते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि प्रथम अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी सम्मेलन कब और कहाँ आयोजित किया गया, ओके। इसके बाद अगला है किसी भी धर्म को राजकीय धर्म के रूप में अंगीकार नहीं करना क्या कहलाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है सार्वजनिक और निजी क्षेत्र के विभाजन का आधार क्या है। इसके बाद है सन 1813 में फ्रांस से लौटते हुए नेपोलियन को किस रूप में दर्शाया गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है उन्नीस में ममता बनर्जी के नेतृत्व में मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय दल का नाम लिखिए। इसके बाद अगला है उन्नीसवीं सदी के अंत में अफ्रीका के सबसे बड़े औपनिवेशिक क्षेत्र का नाम बताइए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है सत्रह सौ चौसठ में कताई प्रक्रिया में उपयोगी मशीन कौन सी थी। इसके बाद है कोपरा से क्या अभिप्राय है। इसके बाद है सर्वाधिक बाल स्त्री पुरुष अनुपात वाला राज्य कौन सा है। इसके बाद भारतीय अर्थव्यवस्था को मुख्यतः कितने क्षेत्रों में विभाजित किया गया है। तो फ्रेंड्स ये हो गए सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप लोग इनको जरूर तैयार कर लीजिएगा। बाकी जो इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उनके आंसर आप लोग खुद से ढूंढ लेना। और जितने भी क्वेश्चन मैंने आप लोगों को इस वीडियो में बताया है, मैंने आप लोगों को बताया है, वो सभी इंपॉर्टेंट है और पेपर के जरिए मतलब पेपर की दृष्टि से और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, चाहे वो आपके ardhvaarshik paper हो चाहे वो आपके बोर्ड एग्जाम हो, ओके। तो आप लोग सभी क्वेश्चन को हंड्रेड परसेंट तैयार कर लेना, ओके। तो चलिए फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ आप सभी से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।